इस बैमानी के धंदे में इमानदारी का होना बहुत जरूरी है महेश भट साहब फिल्म नाम बनाने की योजना में लगे हुए थे उस वक्त मुकेश भट ने कहा कि इस फिल्म की कहानी में कुमार गौरब और संजे दत को लेना चाहिए ये दोनों उस वक्त भट साहब के यहां रात रात बर बैट कर शराब पीते और फिल्म के बारे में डिसकाशन किया करते थे इसी दोरान संजे दत की फिल्म रौकी हिच नहीं हुई उनकी मा नर्गिस दत का दिहान तो गया और संजे दत ड्रक्स के आदी हो करे उनके नशे के आदत को छुड़वाने के लिए उनके पिता सुनील दत उन्हें विदेश ले गए अपने पिता की तकलीफों को देखते हुए संजे दत ने कसम खाई कि वो कभी नशा नहीं करेगा संजे दत जब वापस लोटे तो फिल्म नाम का प्रोजेक्ट आगे बढ़ा उन्होंने जीत तोड महनत करी फिल्म हिट हुई लेकिन अपने पिता सुनील दत से किया हुआ उनका वादा फ्लॉप साबित हुआ संजे दत ने फिर से पीना शुरू कर गिया और वो दूपते चले गए नमस्कार आप देख रहे हैं लोकमत न्यूस डॉटर्टरी आज हम आपको बॉलिवूट के उस शक्सियत की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिनने कभी नशेडी कहकर पुकारा गया तो कभी देश द्रोही का ताज पहना दिया अजीब वो गरीब उतार चड़ाव के बाद इनकी जिन्दगी एक अनोखी दास्ता बन गई एक ऐसी अनोखी दास्ता जिस पर राज कुमार हिरानी जैसे निर्देशक ने फिल्म बना दिया ये बॉलिवूट का वो सितारा है जो कई बार टूटा लेकिन चमक अब भी बरकरार है संजय दत का जरम 39 जुलाई 1969 को नर्गिस और सुनिल दत के घर में हुआ था ये दोनों अपने ही टाइम के बहुत बड़े सुपरिश्टार थे अगर बात करे संजु बाबा के बच्पन की तो बच्पन में ही उन्हें बोल्डिंग स्कूल में ढाल दिया गया था जो कि सुनिल दत और नर्गिस के लिए बतोर माबाप काफी मुश्किल था उसके बाद नर्गिस ने संजु बाबा को एक लेटर लिखा था और मुझे नहीं लगता कि माँ और बेटे के रिष्टे को दिखाने के लिए उससे बहतर कोई चीज हो सकती है अब जब तुमने वादा किया है कि तुम और अच्छा करोगे तुम मैं भी वादा करती हूँ कि मैं तुमसे मिलने हर महीने आया करूँगी तुम तो जानते हो कि तुम हमारे एक लौते बेटे हो हमारी उम्मीदे तुमसे जुड़ी होई है तुमें मन लगा कर पढ़ाई करनी चाहिए और बड़ा आदमी बनना चाहिए ताकि तुम हमारे बुड़ापे का सहारा बन सको संजु बाबा ने अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात 1972 में आई फिल्म रेश्मा और शेरा से बतोर बाल कलाकार के रूप में की थी लेकिन इंड़स्ट्री में कदम रखने से पहले ही उनकी मा नर्गिस को कैंसर हो गया एक तरफ संजु बाबा रौकी की शुटिंग में रस थे जिसमें संजु बाबा के लिए उनकी चिंता साथ चलकती है प्लीज संजु का खयाल रखना देखना वो कहीं फिर ना उन बेफकुफ लड़कों के चकर में पढ़ जाए वो बहुत भोला है उसे एहसास नहीं है कि वो क्या कर रहा है उसकी गलतिया एक दिन उसी के लिए मुसीबत बन जाएगी मा को खोने और फिल्मी असफलताओ के कारण संजे दद ड्रक्स के शिकंजे में आ गए कोकीन, हिरोईन, हशीज वो हर तरह के ड्रक्स लेने लगी उन्होंने खुद कई बार कबूला है कि कोई ऐसा ड्रक्स नहीं है जो उन्होंने कभी न लिया हो एक दिन वो सोकर उठे और अपने नौकर से कहा कि खाना लाओ मुझे बहुत भूक लगी है नौकर रोने लगा और कहा कि संजु बाबा आप दो दिन पहले सोए थे और आज उठे हो पूरा घर रो रहा है ये सुनकर संजेदत गलानी से भर गए आखिरकार उन्होंने फैसला लिया कि वो नशे की लट छोड़ने रिहाब सेंटर जाएंगे 1987 में संजेदत ने रिच्चा शर्मा से शादी की उनकी जिन्दगी में खुशियों ने एक बार फिर दस्तक दी उनकी एक बेटी हुई जिसका नाम त्रिशाला रखा गया 1993 में रिलीज हुई खलनायक ने थो उन्हें सूपर स्टार बना दिया इसी दोरान माधुरी दिख्षित के साथ भी उनके अफ़ेर के खूप चर्चे थे नब्भे के दशक में माधुरी दिख्षित और संजेदत की लफ स्टोरी बॉलिवुट गलियारों में च्छाए अपने अफ़ेस के बारे में संजेदत कभी छुपाते भी नहीं थे संजेदत की जिंदगी में खुश्यों की उम्र बहुत छोटी रही उन पर 1993 में मुंबई बम धमाकों में अवैथ हत्यार रखने का आरोप लगा संजु बाबा के जेल जाने के बाद माधुरी दिख्षित ने भी उनसे दूरिया बना ली उनकी पतनी रिट्चा शर्मा कैंसर से जूज रही थी जब संजेदत ने उन्हें तलाक दे दिया इसके लिए उनकी आलोचना भी हुई 1996 में संजेदत की पतनी रिट्चा शर्मा की मौत हो गई सन 1998 में संजेदत ने मौडल रिया पिलाई से शादी की लेकिन 2005 में इन दोनों का तलाक हो गया जेल से रहा होने के बाद संजेदत ने दाग दा फायर, कार्तूस, दोड़, हसीना मान जाएगी जैसी कई फिल्मे की लेकिन बात नहीं बनी फिर उसके बाद 1999 में एक फिल्म है वास्तो जिसने उनके करियर को थुड़ी अलग दिशा दी लेकिन वो कहते हैं ना कि हर अभिनेता के जिंदगी में एक ऐसी फिल्म आती है जो रात और रात उसकी जिंदगी बदल के रख देती है और वो फिल्म थी मुन्ना भाई MBBS 2003 में रिलीज हुई इस फिल्म में संजदत की जिंदगी को पलट कर रख दिया उनकी खरनायक वाली छवी को हीरो वाली छवी में तबदिल करकर रख दिया 2008 में संजदत ने तीसरी शादी की नाम था दिलनशीन शेक उन्हें देखा गया था प्रकास जा के फिल्म गंगा जल में एक आइटम नमबर करते हुए शादी के बाद वो अब मानिता दत के नाम से जानी जाती है और इस शादी से संजदत को दो बच्चे है संजदत पर कोट की तलवा लटकती रही साल 2007 में संजदत को टाडा कोट ने 1993 मुंबाई बम धमाके में गैर कानूनी तरीके से हत्यार रखने में 6 साल की सजा सुनाई तो पूरी बॉलिवूड इंडस्ट्री में हड़कम मच गया 2013 में सुप्रीम कोट ने टाडा कोट का फैसला बरकरार रखते हुए संजदत को 5 साल की सजा सुनाई संजदत ने अपने परिवार समेथ मीडिया से बात की और कहा कि वह अपनी सजा के लिए माफी की अरजी नहीं देंगे और कोट के फैसले का सम्मान करते हुए सजा पूरी करेंगे संजदत को पूरे की यरवदा जेल ले जाया गया यहां उन्हें अपनी सजा के बाकी 3 साल और 6 महीने बिताने थे आखिरकार 25 फरवरी 2016 को संजदत अपनी सजा पूरी कर यरवदा जेल से रिहा हो गए संजदत की जिन्दगी की कहानी फिल्मों से भी जादा फिल्मी है इस कहानी में ट्विस्ट है, रोमांच है, ट्राजडी है और रोमांस भी लेकिन इस कहानी के कुछ सीन्स अब भी लिखे जाने बाकी है अगर आपको उनकी जिन्दगी आगे भी सप्राइस करती रहे तो हैरान होने की सुरत नहीं है